नमस्कार दोस्तों, फोर डिवाइन में आप सभी का स्वागत हैं, आशा करते हूँ, आप सब अच्छे होंगे फ्रेंट्स, आज मैं आप लोग के साथ फ्लापी ओमलेट की रेसिपी सेयर करूँगी तो जल्दी से रेसिपी सुरू करते हैं, रेसिपी देखिए अच्छा लगे, तो लाइक कॉमेंट कीजेगा और अपने दोस्तों में मेरे वीडियो को जादा से जादा सेयर कीजेगा तो यहाँ पर हमने 4 अंडे ले लिया है, अंडे को हम तोड़के वाइट और यल्लो पाट को अलग कर लेंगे तो मैं यहाँ पर 4 अंडे का बना रही हूँ, आप चाहिए तो 3 अंडे का भी बना सकते हैं अंडे को अलग रख लेंगे यह अलो वाले को अलग बावल में रखेंगे तो इसी तरीके से चारों अंडे को हम तोड़ लेंगे इसे हम साइड में रख देंगे और इसे हम अच्छे से फेट लेंगे बस एक मिनिट थोड़ा सा यह क्रीमी हो जाएगा तब तक तो इसे हम साइड में रख देंगे हो गया यह अब इसे हम इलेक्टिक बीटर से अच्छे से इसे बीट करेंगे एक से दो मिनिट जब तक यह अच्छे से फूल ना जाए एक से दो मिनिट हम इसे अच्छे से बीट करेंगे देखिए यह कितना फ्लपी हो गया और यहां तक हमें इसे बीट करना था और करिब हमें तीन मिनिट का वक्त लगे हैं इसे हम साइड में रख देंगे अब हम योग को इसमें डाल देंगे और हलके हातों से बस हम इसे मिक्स कर लेंगे बस हलके हातों से इसे मिक्स करना है बस ओमलेट के लिए हमारा बेटर रेड़ी है अब हम चलते हैं ग्यास की तरब देखिए देख सकते हैं आप कितना फ्लॉपी है यह एक पैन ले लिया है हमने इसमें हम डालेंगे आदा चम्मच बटर आप ओइल से भी बना सकते हैं बटर को हम पहले अच्छे से मेल्ट हो जाने देंगे गैस का फ्लेम बिल्कुल लोग पे करेंगे और यह जो अंडे का बैटर है यह इसमें डाल देंगे चारों तरब अच्छे से हम इसे फैलाएंगे उपर से डालेंगे हम बिल्कुल थोड़ा सा नमक इस तरीके से चारों और नमक आप अपनी स्वादनुसर यूज कीजिएगा थोड़ा सा डालेंगे ब्लैक पेपर पाउडर गैस का फ्लेम बिल्कुल लोग पे है और थोड़ा सा डालेंगे चीली फ्लेक्स यह ओप्सनल है आप चाहे तो डालें नहीं तो आप इसे स्कीप करें बिल्कुल थोड़ा सा इस तरीके से चारों बस गैस का फ्लेम लोग पे रखके हम इसे ढख देंगे तीन से चार मिनिट के लिए तीन मिनिट बाद नीचे से यह अच्छे से हमारा सिख गया है इसे हम थोड़ा साबदानी के साथ साइड से इस तरीके से उठाएंगे और इसे हम थोड़ा सा फोल्ड कर लेंगे देखें इस तरीके से थोड़ा सा इस तरीके से स्पैचूला से थोड़ा सा पकर के रखेंगे और गैस का फ्लेम अभी भी हम लो पे रखेंगे इस तरीके से थोड़ी दे रखेंगे आप जब ये ओमलेट बना रहे हो तो पैन अगर आप छोटा लेंगे तो उसमें आसानी होगी ये थोड़ा सा बड़ा है इसलिए थोड़ा सा पलड़ने में दिक्कत हुआ तो इस तरीके से बस एक मिनिट रखेंगे जिससे ये अच्छे से साइड का सीख जाए अब हम गैस का प्लेम बंद कर देते हैं और ये देखिए ये बिल्कुल रेड़ी है गैस का प्लेम बंद कर दिया है और इसे हम एक प्लेट में सर्फ कर लेंगे लिजे फिन्स हमारे फ्लपी ओमलेट बंके त्यार है इसे आप ब्रेकफास्ट में बनाईए खाईए फिर मुझे बताईए कि आपको आज की रेसिपी कैसा लगा अच्छा लगे तो लाइक कॉमेंट कीजिएगा और अपने दोस्तों में मेरी वीडियो को जादा से जादा सेयर कीजिएगा तो नए रेसिपी के साथ हम फिर से मिलेंगे तब तक लिए नमस्कार